Pashupati Paras ही नहीं नाराज हैं। आप देखे होंगे कि पूरे देश के दलित नाराज है। दलित भाई, इसका बदला हम लोग लेने का काम करेंगे मोदी जी से और भाजपा से। हमारे आदरणीय सम्मानीय नौजवानों के नायक, बेरोजगारों के हमदर्द और आदरणीय हमारे तेजस्वी बाबू, तो धोखा देना ये भाजपा के फितरत में है।
तक सीटों का जो बंटवारा है वो अभी तक सुलझा नहीं है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ bihar सरकार के पूर्व मंत्री सुरेंद्र राम हैं। सर, जिस तरह से लगातार सीट बंटवारे को लेकर खबरें चल रही है कि क्या पेच फंसा हुआ है, कहाँ गड़बड़ है कि अभी तक आप लोगों में सीट को बंटवारा नहीं हुआ है?
नहीं, मेरे यहाँ का जो है कहीं कोई पेंच फंसा हुआ नहीं है। ये सब लोग एकदम मन बना करके हमारे जो गठबंधन में, bihar के गठबंधन में जो भी दल है, ये सब लोग जो है कहीं किसी तरह से कोई पेंच नहीं फंसा हुआ है। ये बहुत जल्द ही इस चीज़ का घोषणा भी हो जाएंगे हमारे शीर्ष नेतृत्व के द्वारा, और सभी जो जो भी शीर्ष नेतृत्व है ये बैठ करके ये आपस में तय हो जाना है और तय होकर के ये आखिर ये घोषणा भी हो जाएंगे।
लग, जो खबरें आ रही है कि Pashupati Paras जो एनडीए से नाराज चल रहे हैं, लालू प्रसाद यादव से उनकी बातचीत हो रही है, क्या mahagathbandhan में आ सकते हैं?
Pashupati Paras ही नहीं नाराज हैं। आप देखे होंगे कि पूरे देश के दलित नाराज है मोदी जी से, एनडीए से। क्योंकि जिस तरह से रामविलास पासवान जी की आशियाना को उजाड़ने का काम किए, जिस तरह से उनके फोटो को कुचलने का काम किया, जिस तरह से आपका उनका मूर्ति को तोड़ने का काम किया, आप इस बात को देख रहे होंगे, उससे पूरे देश के दलित राम पासवान सभी हमारे दलित समाज वर्ग के लोग इस चुनाव में हम लोग जो है ना पासवान जी की आशियाना, पासवान जी की आदरणीय हमारे पासवान जी, आदरणीय पासवान जी की मूर्ति जो तोड़ा गया, उनके फोटो जो कुचला गया, इस चीज़ का हम लोग पूरे देश के दलित भाई इसका बदला हम लोग लेने का काम करेंगे मोदी जी से और भाजपा से।
क्या लग रहा है mahagathbandhan में अगर Pashupati Paras आते हैं तो आप लोग स्वागत करिएगा?
ये हमारे आदरणीय सम्मानीय नौजवानों के नायक, बेरोजगारों के हमदर्द और आदरणीय हमारे तेजस्वी बाबू और आदरणीय हमारे गरीबों के मसीहा, दलितों के मसीहा आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी और ये सब लोग मिल कर के ये तय करेंगे कि किनको लाना है और नहीं लाना है, और उनके साथ धोखा हुआ है तो धोखा देना ये भाजपा के फितरत में है। आप देखे होंगे कि बार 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 वादा करना, बार बार उस वादा को तोड़ना, जनता के साथ धोखा देना, अपने अपने जो है पार्टनर जो है पार्टनर को धोखा देना, यही तो भाजपा की फितरत है। इसी फितरत, ऐसे फितरत वालों को इस बार देश के किसान, देश के नौजवान, महिला, दलित समुदाय वर्ग के लोग जो है ना, भाजपा को इस बार दहाई के संख्या में नहीं जाने देंगे। पूरे देश में वो जो है एकदम जीरो पर आउट होने वाले हैं।
आप करें जीरो पर आउट होना, भाजपा करे कि आप लोग में कोई तालमेल ही नहीं है। ममता बनर्जी अलग राग अलाप रही है, अरविंद केजरीवाल अलग राग अलाप रहे हैं, अखिलेश यादव अलग राग अलाप रहे हैं, आप लोग में तो एकता ही नहीं है।
देश के किसान आप देख रहे हैं कि बस एक ही उनका राग रहा कि ना तो उनका उनको उन्नत बीज मिला, नहीं उनको खाद मिला और नहीं उनका जो पैदावारी का समर्थन मूल्य मिला। पूरे देश में आप देख रहे होंगे कि नौजवान भाजपा से यही कहा कि आपने जो दो करोड़ लोगों का प्रतिवर्ष नौकरी देने की बात कही और ये जो है दस साल में बीस करोड़ लोगों को नौकरी मिलना चाहिए, वो नौकरी कहाँ है? लोग तो यही राग अलाप रहे हैं कि मोदी जी जो आपने वादे किए थे, वादों के हिसाब से किसानों की आमदनी दोगुना कहाँ हुआ? आपने कहे थे कि काला धन वापस लाने का काम करूंगा, आप बोले थे नब्बे दिनों में काला धन वापस लाऊंगा, क्या नब्बे दिनों में काला धन वापस आया? आप बोले थे कि 2022 तक सभी गरीबों का मकान को हम लोग पक्का करने का काम करेंगे, क्या गरीबों का मकान पक्का हुआ? आप बोले थे कि 15-15 लाख जो है गरीबों के खाते में, सभी के खातों में आएगा, क्या 15-15 लाख खातों में आया? तो ये जो है जुमला की पार्टी है और ये जुमलेबाज है। ये 400 नहीं चार से पार कर जाए तो जो कहिए सो ये जनता सब जानती है कि हर जगह सारे महारथी उसका ढेर होंगे और bihar में एकदम 40 के 40 सीट पर भाजपा जो है एकदम हारने वाली है।
क्या कुछ मुद्दा रहेगा इस बार mahagathbandhan का लोकसभा चुनाव में?
आप तो देखे होंगे ना कि 17 साल बनाम 17 महीना, जिस तरह से हमारे नौजवानों के नायक और बेरोजगारों के हमदर्द, गरीबों के हमदर्द, और आप आप देख रहे होंगे कि जिस तरह से अच्छा मैनेजमेंट, आप देख रहे होंगे कि तेजस्वी बाबू के कार्य कुशलता पूरे देश ही नहीं, देश ही नहीं पूरे विश्व में सब लोग जान रहे हैं कि तेजस्वी बाबू जिस तरह से मैनेजमेंट, जिस तरह से मैनेजमेंट करके और सत्रह महीनों में एक मालगाड़ी को राजधानी बना करके जो कार्य बोल रहे थे कि यह संभव है, उसको संभव करने का काम और जज्बा और जुनून किसी में है तो हमारे तेजस्वी बाबू में है। और उन्होंने सत्रह महीनों में वह कार्य करने का काम किए। वो तो उप मुख्यमंत्री थे, हमारे हमारे आदरणीय नेता उप मुख्यमंत्री थे। यदि मुख्यमंत्री रहते तो मैं बता देता हूं कि 10 लाख से वह आंकड़ा पार कर गया रहता। और आने वाला समय में इनको मौका मिलेगा हमारे आदरणीय नेताजी को, तो हम ये बताते हैं 10 लाख ही नहीं, अदर जैसे आप देखे होंगे कि 5 लाख जो है सरकारी नौकरी, और आपको बता दूं कि और 20 लाख से ज़्यादा लोगों को रोजगार भी मिला। तो इस तरह से अच्छा मैनेजमेंट करके आदरणीय तेजस्वी बाबू ने जिस तरह से bihar के जनता को दिखाने का काम किए कि मन मन में अच्छा तरीका से मैनेजमेंट आप कीजिएगा तो ज़रूर bihar के नागरिकों को रोजगार भी मिलेगा, सरकारी नौकरी भी होगा और विकास के कार्य भी होंगे।
तो आपने देखा हमारे साथ bihar सरकार के पूर्व मंत्री सुरेंद्र राम थे। इन्होंने साफ तौर पे कहा इस बार जो चुनाव होगा लोकसभा का, इसमें मुख्य रूप से बेरोजगारी और खास करके किसानों की जो आय है वो दुगुनी करने की जो बात भाजपा सरकार करती है उसको mahagathbandhan यानी कि इंडिया गठबंधन इस मुद्दे पे चुनाव लड़ेगी। इस खबर में इतना ही। इसी तरह तमाम खबरों के लिए बने रहें। आप First Bihar Jharkhand देख रहे हैं।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.